अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ झटपट बन जाने वाला बहुत ही मज़ेदार South Indian रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। आज हम बनाने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार झटपट बन जाने वाला Samber और साथ ही सॉफ्ट Idli. Idli हम बनाएंगे कटोरी में, ना कि हम उसे छांचे पर बनाने वाले हैं। बहुत ही मज़ेदार का नाश्ता बनकर तैयार होता है, झटपट बन भी जाता है, बहुत ही मज़ेदार का आपका Idli भी बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Idli और Samber की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो सबसे पहले हम Instant Idli बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया एक मिक्सिंग बोल, जिस पर हमें डाल देना है दो कप पोहा। इसे मैं पानी से अच्छी तरह से पहले साफ़ कर लूँगी। तो आज मैं यहाँ पर Instant Idli बनाने वाली हूँ, ना तो हमें दाल चावल को भिगो कर रखना होता है। हम आज बनाएंगे सूजी और पोहे से Idli. तो यहाँ पर मैंने पोहे को पानी से साफ़ करने के बाद डाल दिया है ब्लेंडर जार पर। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक कप दही। दही डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। इसे पीसने के लिए हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। दही और पोहे को हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। अब मैं इसे निकाल देती हूँ एक मिक्सिंग बोल पर, जिस पर हम बैटर तैयार करेंगे। और साथ ही हमें यहाँ पर डाल देना है सूजी। सूजी मैं यहाँ पर बिल्कुल बारीक दाने वाली सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। डेढ़ कप हम सूजी ऐड कर लेंगे। जिस कप से मैंने लिया है पोहा, सूजी और दही, उसी कप से मैं यहाँ पर डाल दूँगी दो कप पानी। पानी डालने के बाद हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल भी इसके अंदर हमें लम्स नहीं रखना है। हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नमक ऐड नहीं करना है और कोई भी चीज़ यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे। सिर्फ हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पंद्रह मिनट के लिए मैं इसे साइड पर रख लूँगी, ताकि सूजी जो हमने डाला है वो अच्छी तरह से फूल जाए। तो चलिए मैं पंद्रह मिनट के लिए इसे साइड पर रख लेती हूँ। इसी दरमियान हम Samber बना लेंगे। प्रेशर कुकर मैंने रख लिया है हाई मीडियम फ्लेम पर और अब मैं यहाँ पर डाल दी हूँ वन बाई थ्री कप के करीब रिफाइंड ऑयल। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हमें यहाँ पर एक चुटकी हींग डाल देना है। एक छोटी चम्मच हमें लेना है पंचफोरन और साथ ही हमें यहाँ पर डाल देना है एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। अब मैं यहाँ पर कुछ करी पत्ता डाल देती हूँ। मैंने, मेरे पास सूखा करी पत्ता था तो मैंने डाल दिया है। आप चाहें तो फ्रेश करी पत्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ सेकंड के लिए हम उसे सौटे कर लेंगे। जब उन सभी का एरोमा अच्छी तरह से तेल पर आ जाएगा, हमें यहाँ पर एक बड़ी प्याज को रफली चॉप करके डाल देना है। इसी के साथ मैं यहाँ पर कुछ वेजिटेबल भी ऐड कर लूँगी। मैंने थोड़ा सा गाजर, शिमला मिर्च, हरी प्याज यानी स्प्रिंग ऑनियन लिया है और साथ ही मैंने यहाँ पर सहजन लिया है, ड्रम स्टिक। तो उन सभी की क्वांटिटी जो है आप अपने हिसाब से रखिएगा। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ तीन से चार बड़ी साइज़ के टमाटर को मैंने रफली चॉप करके डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पक्का पपया। तो पक्का पपैया डालने से क्या ना उसमें मीठापन रहता है, Samber में हल्का सा मीठापन रहता है। हमें एक्स्ट्रा चीनी या फिर गुड़ का इस्तेमाल नहीं करना होता है। तीन से चार मिनट के लिए सभी सब्जियों को मैंने अच्छी तरह से भुनते हुए पका लिया है। उसके बाद एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देना है। दो चम्मच मैं यहाँ पर Samber मसाला पाउडर डाल देती हूँ। आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सभी पाउडर मसाले को डालने के बाद हम सब्जियों में अच्छी तरह से तीन से चार मिनट के लिए हाई मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। इसी दरमियान मैं चार हरी मिर्च डाल देती हूँ बिना उसे चीरे।
और मैंने यहाँ पर दो कप अरहर की दाल को पंद्रह मिनट के लिए भिगो कर रखा हुआ था पानी में, उसे मैं पानी से साफ़ करके यहाँ पर डाल दूँगी। अरहर के दाल का इस्तेमाल कीजिएगा Samber में। तो सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ पर देखिए दाल और सब्जियों को मैंने अच्छी तरह से भूनकर पका लिया है। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच गर्म मसाला पाउडर डाल देती हूँ। इसी के साथ हमें यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच नमक भी डाल देना है और साथ ही मैं यहाँ पर डाल देती हूँ इमली का पल्प दो से तीन चम्मच के करीब। तो अब हमें क्या करना है, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेना है और स्टोव का फ्लेम मैंने यहाँ पर हाई रखा है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पानी। पानी यहाँ पर मैं दो से तीन गिलास पानी डाल दूँगी। बाद में अगर हमें पानी का इस्तेमाल करना होगा, ज़रूरत होगी तो हम डालेंगे, नहीं तो मैंने यहाँ पर सिर्फ दो गिलास पानी डाल दिया है। जैसे ही पानी में एक उबाल आ जाएगा, हमें क्या करना है, कुकर का लीड लगा लेना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर हम इसे चार से पाँच व्हिसल आने तक पका लेंगे। सब्जी भी अच्छी तरह से पक जाएगा और दाल भी अच्छी तरह से गल जाएगा। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुका है और हमारा बैटर बिल्कुल बनकर तैयार है Idli का। आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा सा थिक हो चुका है, सूजी अच्छी तरह से फूल गया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देती हूँ। इसी के साथ हरा धनिया बारीक काट कर डाल दूँगी और साथ ही हमें यहाँ पर एक चम्मच इनो पाउडर ले लेना है। बिना फ्लेवर वाला जो इनो पाउडर होता है मैंने वही इस्तेमाल किया है। सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे। इनो डालते ही इसके अंदर फर्मेंटिंग आ जाता है, यानी खमीर आ जाता है। तो इससे क्या है ना, हमारा Idli बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। Idli बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया स्टील का कटोरी, जिसे मैं पहले इस तरह से ग्रीस कर लूँगी। तेल लगाकर हमें पहले इस तरह से ग्रीस कर लेना है ताकि जब Idli बन जाए और आसानी से निकल जाए। तो अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ बैटर। आप चाहे तो इसे Idli के छांचे में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों की सहूलियत के लिए इस तरह से कटोरी में बनाकर तैयार कर रही हूँ ताकि हर कोई इस तरह से बनाकर आसानी से तैयार कर सकता है। तो यहाँ पर मैंने सभी कटोरी में बैटर डाल दिया है और स्टोव के हाई फ्लेम पर मैंने पानी को गर्म होने के लिए अच्छी तरह से रख लिया है। तो यहाँ पर देखिए पानी अच्छी तरह से अब खौलने लगा है। अब मैं यहाँ पर इसके ऊपर रख लेती हूँ स्टील का इस तरह से छांचा। अब मैं इसके ऊपर रख लूँगी कटोरी जिस पर हमने बैटर डाल के रखा हुआ है। स्टोव के हाई मीडियम फ्लेम पर हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा Idli अच्छी तरह से फूल के सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए इसे मैं अच्छी तरह से कवर कर लेती हूँ। पंद्रह मिनट के बाद देखिए हमारा माशाल्लाह से Idli बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे हम इसी तरह से छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इसे बाहर निकालेंगे। इसी दरमियान हम यहाँ पर Samber को चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह से हमारा Samber बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार हुआ है। इसे मैं एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि सब्जी जो भी है वो अच्छी तरह से टूट जाए, दाल भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद हमें यहाँ पर हरा धनिया बारीक काट कर डाल देना है और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Samber बिल्कुल बनकर तैयार है। झटपट बनकर तैयार होता है। इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर आपका Samber बिल्कुल बनकर तैयार हो जाता है। हमें इसे अलग से छौंकने की भी ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा रेसिपी है, बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होता है।
तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से Idli भी हल्का सा ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे निकाल देती हूँ कटोरी से बाहर, आसानी से निकल जाता है। अगर तेज़ गर्म रहेगा Idli आप उसे निकालेंगे तो टूट जाएगा क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट रहता है। तो लीजिए कटोरी में हमारा Idli बनकर तैयार है, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मज़ेदार का और Instant Idli बनकर तैयार होता है सूजी और पोहे से। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। बिल्कुल मज़ेदार का Idli और Samber, बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, झटपट आपका बनकर तैयार हो जाएगा, बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। अगर आपको इसके साथ नारियल की चटनी खानी पसंद है तो नारियल की चटनी की रेसिपी की लिंक मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार का चटनी बनकर तैयार होता है। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से झटपट बन जाने वाला Samber और झटपट बन जाने वाला Idli. अगर आप लोगों को आज की रेसिपी पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।